दोस्तों, आप लोगों ने अंगूर खट्टे वाली कहानी तो बहुत सुनी होगी, लेकिन आम खट्टे की मीठे की कहानी आज हम आपको बताते हैं। एक बार की बात है, संत इब्राहिम आमों के एक बगीचे में रखवाले का काम करते थे। एक बार बगीचे के मालिक सेठ जी अपने मित्रों के साथ वहां आए और संत इब्राहिम से बोले, मेहमानों के लिए कुछ आम तोड़ लाओ, पर देखो लाना मीठे मीठे फल, ये लोग हमारे बगीचे के आम चखना चाहते हैं। इब्राहिम बाग के अंदर गए और थोड़ी देर में कुछ आम टोकरी में भर कर ले आए। सेठ और उनके मित्रों ने जो ही आम चूसने के लिए मुंह में डाले, उन्हें बहुत खट्टे लगे। सेठ गुस्से से भरकर डांटते हुए बोला, अरे इब्राहिम, तूने तो बस बेगार और खट्टे फल ले आए, जो पेड़ सामने पड़ा उसी से आम तोड़ लाए। यह परवाह नहीं की कि उसके फल मीठे होते हैं या खट्टे। संत इब्राहिम ने शांत स्वर में कहा, सेठ जी, मुझे क्या पता कि किस पेड़ के आम मीठे हैं और किसके खट्टे। और फिर बिना किसी उत्तेजना के संयत स्वर में जोर दिया, सेठ जी, मैंने कभी इस बगीचे के फल खाए होते तब तो मुझे पता चलता कि किस पेड़ के आम मीठे हैं और किस पेड़ के आम खट्टे। सेठ ने हैरान होकर पूछा, क्या सचमुच तुमने इस बगीचे के आम खाए ही नहीं? संत इब्राहिम बड़ी नम्रता से बोले, आपने मुझे इस बगीचे की रखवाली के लिए यहाँ रखा है। इस बात का ध्यान रखना मेरा कर्तव्य है कि कोई इसके फल तोड़ न ले। यदि मैं ही इस बगीचे का आम खाने लग जाऊं तो क्या मैं अपने कर्तव्य से गिर न जाऊंगा? यदि रक्षक ही भक्षक बन जाए तो उसके हित की सुरक्षा कौन करेगा? ऐसे ही अनगिनत अनसुनी कहानियों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। धन्यवाद।